सरकाल के कड़े निर्देशों के बाद जहां अन्य जन्पतों की अपेक्षा संबल क्राइम के मामले में हमेशा आगे रहा है लेकिन इस बार संबल पुलिस अधिशक युमना परशाद के कुश्ण निर्देशन में चले अभियान के तहट क्राइम के आखड़ों में कमी आई ह जनपर संबल में आयँ पुलिस अधिक्षा के उन्म पर्शाट की मोझूदगी में पिछली वर्षी अप्राद एवं अपराधिक मामलों में कमी दर कमी आने का मामला साम में आया जो कि जन्ता के प्रती पुलिस परशाशन का सराणीय कारे रहा है। सर projects जिस तरह से संबल में क्रैम के मामले थाने हैं चंपर संबल सबसे पहले पुलिस द्न संबाद स्थांबीत करके सभी में यह विसास भाली की गई है कि पुलिस पुछासन जनता की सेवा के लिए जनता के लिए जनता से उनकी जो समध्नाह है राकरण के लिए हैं। 1090 जो इस्पेसिली महिला संबंधी अपराद के लिए है इसका लगातार पचार पसाद किया जा रहा किसी भी महिला संबंधी अपराद या छेट ठानी या कोई भी घटना अगर होने की संभावना होती तो आप तदकाल 1090 के माधियम से और 112 के माधियम से जरूर सुचित करें ह हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि विगत वर्स की तुलना में इस वर्स हमारे हाँ सभी हेड में जो हमारे क्राइम के मेजर हेड हैं सभी हेड में लगातार कमी हुई है क्यों कि ये इससे लगता है कि पुलिस अपना सयोगात्मा गूप में और प्रभावी कारवाई सुनिशित कर रहे हैं लगातार आप देखेंगे भी संपत्ति संबंदी अपराद जो होते हैं हमारे हां जकायती लूट बाहन चोरी नकब जनी आरी घटनाओं में हमारे हां सेटीस पसंट की लगभब कमी हुई है उबराल इसमें पिछले वरस्प की तुल्णा में सेटीस पसंट की कमी हुई है महिला संबंदी अपराद में देखें जिसमें महिला अत्या, रेप, अपहन और पॉक्सो एट के जुम कदमें हैं इसमें भी हमारे हाँ 25% की कमी हुई है तो इस तरह से लगातार लोगों को जागरूब ही किया जा रहा है, पुलिस उन्हें अपरादियों के चला प्रभावी कारवाई, गुंडा एट की, गैंगेस्टर एट की, एनसे की कारवाई और जिला बदर की कारवाई लगातार कर रहे हैं जिससे अपरादियों पर अंकुस लग रहा है और अपराद में गिरावटा रहे हैं और जन्ता में विस्वास बहाली हो रही है